खुल जाते हैं आसानी से, अपने हक के पैसे सीधे खातों में आ जाते हैं आसानी से, बैंक हमारे दरवाजे तक पहुंच जाता है, इनकम टैक्स वेरिफिकेशन भी हो जाता है आसानी से। इसीलिए कहते हैं भैया,
आधार अपना लो।
फायदे में रहोगे।
महात्मा के मंत्र। खुद वो बदलाव बनिए जो आप दुनिया में देखना चाहते हैं।
मुल्क में कोरोना वायरस के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद हुई पंद्रह हजार सात सौ बारह। कोरोना से मुतासिर दो हजार दो सौ तीस मरीज सेहतयाब, पांच सौ सात अफराद की गई जान। वज़ारत दाखिला की ई कॉमर्स कंपनियों को हिदायत, लॉकडाउन के दौरान गैर जरूरी अशिया की सप्लाई की इजाजत नहीं। मरकजी हुकूमत ने की वजाहत, घरेलू और बैनुल अक़वामी परवाज़ों को बहाल करने का अभी नहीं हुआ कोई फैसला। वज़ारत सेहत ने कोरोना से बचाव के लिए जरासीम कुश मवाद के छिड़काव के खिलाफ दिया मशवरा, कहा किसी भी सूरत में ऐसे छिड़काव की हाजत नहीं। दुनिया भर में कोरोना से मुतासिर अफराद की तादाद तेईस लाख के पार, वबा की नजर हुए एक लाख साठ हजार से ज्यादा लोग। और अमेरिका में कोरोना से 24 घंटे में एक हजार सात सौ इक्यानवे हलाकतें, अब तक उनतालीस हजार अमरीकियों की जा चुकी है जान। नाज़रीन आदाब, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है और अभी तक की हम खबरों के साथ मैं हूं मोहम्मद नौमान। वज़ारत सेहत की ताज़ा मालूमात के मुताबिक मुल्क में कोरोना के पंद्रह हज़ार सात सौ बारह कुल मामला सामने आए हैं, जिनमें से बारह हज़ार नौ सौ चौहत्तर एक्टिव हैं। दो हज़ार दो सौ तीस मरीज पूरी तरह से सेहतयाब होकर अपने घर जा चुके हैं। कोविड उन्नीस की वजह से भारत में अब तक पाँच सौ सात अफराद की मौत हो चुकी है। हुकूमत की कोशिश है कि कोरोना के मामलात पर काबू पाया जा सके, इसी वजह से लोगों से पुरजोर अपील की जा रही है कि वो अपने घरों में ही रहें।
मरकजी वजारत सेहत ने एक एडवाइजरी जारी करते हुए बचाव के लिए लोगों पर जरासीम कुश छिड़काव को जिस्मानी और ज़हनी तौर पर मुज़िर बताया है। एडवाइजरी में कहा गया है कि अगर किसी दवा में केमिकल की मिकदार में इजाफा किया जाता है तो वो जिल्द, आँख और कपड़ों के लिए नुकसानदेह साबित होगी। इसमें मजीद कहा गया है कि किसी शख्स में कोरोना की मुमकिन अलामात भी पाई जाती हैं तो इसके जिस्म के बाहरी हिस्से पर दवा के छिड़काव से इसके जिस्म में दाखिल वायरस हलाक नहीं होगा। इसकी साइंसी तस्दीक भी नहीं हुई है कि छिड़काव से जिस्म और कपड़े इन्फेक्शन से पाक हो जाते हैं। वजारत के पास लोगों के जिस्म पर सोडियम हाइपोक्लोराइड के छिड़काव से मुतालिक कई सवालात हैं, जिन पर कहा गया है कि इन केमिकल्स के छिड़काव की सलाह इन मकामात को इन्फेक्शन से पाक करने के लिए दी जाती है जहां कोरोना मुतासरीन की अक्सर आमदरफ्त रहती है। सोडियम हाइपोक्लोराइड से तैयार सैनिटाइजर चैम्बरों की तेज़ी से बढ़ रहे इस्तेमाल और इंसानी जिस्म पर पड़ने वाले इसके मनफी असरात के पेश नज़र इस पर रोक लगाने की सलाह दी गई है। और मुल्क गीर सतह पर लॉकडाउन जारी है। मरकजी वजारत दाखिला ने लॉकडाउन के दौरान ई कॉमर्स कंपनियों के जरिए गैर ज़रूरी साजो सामान की सप्लाई पर रोक जारी रखी है। ई कॉमर्स कंपनियों को तीन मई तक लॉकडाउन में रियायत हासिल नहीं होगी। कंपनियां सिर्फ लाजमी अशिया की सप्लाई कर सकती हैं। शहरी हवाबाजी के वजीर हरदीप सिंह पुरी ने तमाम एयरलाइंस को सलाह दी है कि वो घरेलू और बैनुल अक़वामी मुसाफिर फ़िज़ाई खिदमात शुरू करने पर हुकूमत के फैसले के बाद ही टिकटों की बुकिंग करें। उन्होंने ट्वीट किया कि शहरी हवाबाजी की वजारत वाज़ेह करती है कि अभी तक घरेलू या बैनुल अक़वामी परवाज़ें शुरू करने के लिए कोई फैसला नहीं लिया गया है। एयरलाइंस को सलाह दी जाती है कि वो हुकूमत के जरिए इस सिलसिले में फैसला लेने के बाद ही अपनी बुकिंग शुरू करें। मरकजी हुकूमत की कोरोना बहरान के इस दौर में फर्जी खबरों पर भी गहरी नज़र है। हुकूमत हर उस खबर पर नज़र रख रही है जिससे अफवाह के मजीद फैलने का खदशा हो। इसी सिलसिले में हुकूमत ने आज ये वाज़ेह किया कि उनके मुलाजमीन की पेंशन में तीस फीसद की कमी नहीं होगी और ना ही अस्सी बरस से ज़्यादा उम्र के लोगों के लिए पेंशन को ख़त्म किया जाएगा। हुकूमत की तरफ से साफ कहा गया कि यह एक अफवाह है और इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत नहीं है। मरकजी वजीर प्रकाश जावड़ेकर ने कहा है कि 20 अप्रैल से मुल्क में कुछ इख्तिसादी सरगर्मियाँ शुरू हो जाएंगी। यह कदम इंतहाई अहम है जिससे मुल्क भर में रफ्ता रफ्ता इख्तिसादी सरगर्मियों में तेज़ी आएगी। उन्होंने कहा कि हुकूमत गरीबों और किसानों के मफादात के तईं बहुत सारे काम अंजाम दे रही है।
किसान के खरीद की व्यवस्था की है, किसान को जो सहायता देनी है वो दे रहे हैं, किसान सम्मान निधि छह हजार रुपये दे रहे हैं और उसके साथ साथ किसान और गरीब परिवारों के लिए अनेक सहूलतें दी है। तो किसान को उसकी फसल बाजार में जाना यही तो सबसे जरूरत है, वो अभी हो रहा है और उसके कर्जा और बाकी सारा मिलते रहना ये भी जरूरत है, ये पूरी हो रही है।
वहीं दिल्ली के वज़ीर सेहत सत्येंद्र जैन ने कहा कि दिल्ली में कल कोरोना के एक सौ छियासी मामलात पाए गए। अब ये मामलात बढ़कर मजमूई तौर पर एक हज़ार आठ सौ तिरानवे हो गए हैं। उन्होंने कहा कि हमें बयालीस हज़ार रैपिड टेस्ट किट मिल चुकी हैं, जिनका ट्रायल जारी है। हमारा हदफ है कि हफ्ते भर में बयालीस हज़ार टेस्ट मुकम्मल करें।
दिल्ली के अंदर अठारह सौ तिरानवे टोटल केस हैं, जिसमें से कल 186 पॉजिटिव केस आए हैं टोटल केसेस। देखिएगा, स्पेशल ऑपरेशन जो निजामुद्दीन मरकज़ में चलाया गया था उसके सभी लोगों का एक राउंड हो गया है टेस्ट का। तो पिछले चार दिन से एक भी केस नहीं आया, तो अननेसेसरी रखने का इसलिए फ़ायदा नहीं था क्योंकि कंप्लीट हो गया है, उनके टेस्टिंग कंप्लीट हो चुकी है, इसलिए हटा दिया गया। रैपिड टेस्ट हमारे पास बयालीस हज़ार किट आ चुकी हैं, फोर्टी टू थाउजेंड, और वो टेस्ट के लिए आज उसका trial run L N J P hospital में करा जा रहा है, साथ ही साथ ट्रेनिंग भी करी जा रही है। कल से इसको पूरी दिल्ली के अंदर जितने भी हॉटस्पॉट्स हैं सभी में किया जाएगा। देखो, कम्युनिटी स्प्रेड के बारे में एग्जैक्टली कि कम्युनिटी स्प्रेड है या लोकल स्प्रेड, तो फाइन लाइन तो है, इसके बारे में तो एक्सपर्ट ही बता पाएंगे। बट हाँ, कुछ केसेस में ऐसा भी है कि जिनका हमें, अ, सोर्स नहीं पता लग पा रहा है कुछ।
और इंदौर में जूनी थाने के इंचार्ज देवेंद्र कुमार चंद्रवंशी की कोविड उन्नीस से मौत हो गई है। Corona Virus पॉजिटिव होने के बाद उन्हें औरबिंदो अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया था। वज़ीर आला शिवराज सिंह चौहान ने गहरे रंज गम का इजहार करते हुए कुनबे को पचास लाख और उनकी अहलिया को पुलिस सब इंस्पेक्टर के ओहदे पर मुकर्रर करने के लिए ट्वीट किया है। और अमरीका अब ऐसा मुल्क बन चुका है जहां Corona Virus से मुतासिर मरीजों की तादाद सबसे ज़्यादा है। ताज़ा अदाद शुमार के मुताबिक बात करें तो सात लाख चौंतीस हज़ार से ज़्यादा अफराद मुतासिर हैं। अमरीका में कोविड उन्नीस से अब तक अड़तीस हज़ार अफराद की मौत हो चुकी है। अमरीकी इंतज़ामिया मुसलसल फिक्रमंद और हालात पर काबू पाने के लिए कोशां है। वहीं स्पेन में Corona Virus के बढ़ते मामलात के दरमियान हुकूमत मुल्क गीर सतह पर लॉकडाउन को मजीद दो हफ्ते के लिए बढ़ाने पर गौर कर रही है। वज़ीर आज़म पेड्रो सैंचेज ने कहा है कि वो पच्चीस अप्रैल को अराकीन पार्लियामेंट से लॉकडाउन को नौ मई तक बढ़ाने के लिए कहेंगे। स्पेन में चौदह मार्च से लॉकडाउन नाफिज है। इटली के बाद स्पेन यूरोप का दूसरा ऐसा मुल्क है जहां Corona Virus की वजह से बीस हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। और फ्रांस में Corona Virus के सबब जहां चौबीस घंटों में छह सौ बयालीस लोगों की मौत हो गई है, वहीं अस्पतालों में दाखिल मरीजों की तादाद में कमी भी नजर आ रही है। अब तक मुल्क में वबा से उन्नीस हज़ार तीन सौ तेईस लोगों की मौत हो चुकी है। अस्पताल में मरीजों की तादाद में मुसलसल चौथे दिन भी कमी नजर आई है। कोरोना वबा के इन्फेक्शन को रोकने के लिए फ्रांस में सत्रह मार्च से लॉकडाउन नाफिज है। हालांकि सदर मैक्रो ने कहा है कि ग्यारह मई से लॉकडाउन में नरमी बरती जाएगी। और अब बात माह रमज़ान से मुताल्लिक खबरों की।
आलमी सेहत तंजीम ने 23 अप्रैल से शुरू हो रहे रमज़ान के मुबारक महीने के लिए रहनुमा अहकामात जारी किए हैं। WHO ने कहा है कि समाजी और मजहबी तकारीब को रद्द करना एक बेहद ज़रूरी कदम है। लोगों को कम से कम एक मीटर की दूरी बनाई रखनी चाहिए। जिस्मानी राब्ते से बचने के लिए सलाम व आदाब के लिए दीगर मुतबादिल मसलन दूर से हाथ हिलाना, सर हिलाना जैसे तरीक़ों को अपनाया जा सकता है। मरीज़ और ज़ईफ़ लोगों को इजाफी एहतियात बरतनी चाहिए और उन्हें किसी भी तकरीब में शिरकत से गुरेज करना चाहिए। पहले से हाई ब्लड प्रेशर या शुगर के मुतासिर मरीज़ों को भी ऐसे मुकामात पर जाने से बचने के लिए कहा गया है। अगर किसी में मरीज़ की तशख़ीस हुई तो फौरी तौर पर उससे राब्ते में आए लोगों की निशानदही की जाए। बैनुल अक़वामी इदारा सेहत ने कहा है कि ज़रूरतमंदों को ज़कात या खैरात देते वक्त सोशल डिस्टेंसिंग को भी यकीनी बनाया जाए। इफ्तार प्रोग्राम के इनेकाद के बजाय डब्बाबंद खुराक दी जानी चाहिए। बैनुल अक़वामी सेहत के इदारे ने यह भी कहा है कि सेहतमंद ग़िज़ा पर अमल किया जाना चाहिए और किसी वक्त भी जिस्म में पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। रमज़ान की मुनासबत से दुनिया भर में लोगों को हिदायत दी गई हैं। उनका मकसद कोरोना वायरस को फैलने से रोकना है।
लोगों से कहा गया है कि वो घरों में रहकर ही इबादत करें। सऊदी अरब की हुकूमत ने मक्का और मदीना में लोगों के जमा होने पर पाबंदी लगा दी है। रमज़ान के दौरान भी उम्रे पर पाबंदी जारी रहेगी। मुत्तहिदा अरब अमारात में मजहबी उमूर की कौंसिल ने फतवा जारी किया है, जिसके मुताबिक सेहत से मुताल्लिक़ ज़रूरी अहकामात पर अमल करना मजहबी फरीज़ा है। Iran में भी हर तरह की तकरीबात पर पाबंदी का ऐलान किया गया है। वहाँ पर रमज़ान में नमाज और इफ्तार के लिए लोगों के जमा होने पर पाबंदी रहेगी। दुनिया की मशहूर दीनी दरसगाह मिस्र की जामिया अल अज़हर ने WHO की हिदायत पर अमल करने को कहा है। इराक़ के मजहबी रहनुमा आयतुल्लाह अली सिस्तानी ने एक फतवा जारी करके डॉक्टरों के मशवरे पर अमल करने को मजहबी फरीज़ा करार दिया है। तुर्की में मजहबी उमूर के सरबराह अली अरबाश ने एक बयान जारी किया है। उन्होंने वबा की रोकथाम के लिए इस्लामी तरीक़ों पर अमल करने की वकालत की है। उधर कुवैत में अजान के अल्फाज में तब्दीली की गई है और अब लोगों से घर पर ही नमाज पढ़ने के लिए कहा जा रहा है। जर्मनी में मुसलमानों की मरकज़ी कौंसिल ने हिदायत जारी की हैं। इसमें कहा गया है कि इस बार रवायती अंदाज में रमज़ान मनाना मुमकिन नहीं होगा और तरावी की नमाज भी जमात से नहीं होगी। इसके अलावा दीगर मुल्कों में भी लोगों को एहतियात बरतने के अहकामात दिए गए हैं।
और रमज़ान की मुनासबत से ही मजहबी तंजीमों ने लोगों से कहा है कि वो इबादत के दौरान कुछ बातों का ख़ास ख्याल रखें। लोगों से कहा गया है कि वो हुकूमत की तरफ से जारी लॉकडाउन की हिदायत पर अमल करें।
रमज़ान के दौरान लोगों को ख़ास तौर पर एहतियात बरतने की हिदायत दी गई हैं। मजहबी इदारों ने लोगों से कहा है कि वो रमज़ान का रोज़ा, फ़र्ज़, नफल और सुन्नत नमाजें घर पर ही पढ़ें। लोगों से कहा गया है कि वो तरावी की नमाज घर में ही अदा करें। साथ ही ये भी कहा गया है कि वो किसी तकरीब में दूसरे घरों के लोगों को अपने यहाँ जमा न करें। दावत और इफ्तार की पार्टियों से दूर रहने को कहा गया है और साथ ही ये हिदायत भी दी गई है कि लोग खुद भी इस तरह की तकरीबात बर्पा न करें। इबादत के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का ख़ास तौर पर ख्याल रखने की हिदायत दी गई है। लोगों से कहा गया है कि वो ख़रीदारी के सिलसिले में हुकूमत के अहकामात की मुकम्मल पासदारी करें। लोगों से कहा गया है कि वो गैर ज़रूरी तौर पर घरों से बिल्कुल बाहर न निकलें। साथ ही मजहबी इदारों ने यह भी कहा है कि रमज़ान के दौरान ज़रूरतमंदों तक ज़कात और सदक़ात पहुँचाए जाएँ। रमज़ान के दौरान लोगों से गुजारिश की गई है कि वो अपनी इबादतों के दौरान कोरोना वबा से निजात के लिए दुआएं करें। इन तमाम हिदायत का मकसद रमज़ान के दौरान वबा के फैलाव को महदूद रखना है।
इसी दरमियान मुस्लिम मजहबी रहनुमाओं ने रमज़ान के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग पर अमल के लिए पुरजोर अपील की है। मराठवाड़ा के उलमा ने मीटिंग के बाद तय किया कि लोग मसाजिद के बजाय घर में ही नमाज अदा करें। यह भी कहा गया कि रमज़ान की खुसूसी नमाज तरावी भी घर पर ही पढ़ी जाए।
रमज़ान मुबारक में जिस तरह से मस्जिद में अजान होती थी हुआ करेगी, लेकिन तमाम लोग अपने अपने घरों में नमाज़ अदा करेंगे और नमाज तरावीह के सिलसिले में ख़ास तौर पे हर शख्स अपने घर में नमाज तरावीह अदा करेगा। इफ्तार और सहर के मौके पर ज़ियाफ़तों से वो इज्तनाब करेगा और भीड़ भाड़ के मौके से अक्सर कुल्ली तौर पर परहेज़ करेगा। कि हम ख़ास तौर से अपने नौजवानों से गुजारिश करेंगे कि वो रमज़ान मुबारक में कतई तौर पर न गलियों में निकले, न सड़कों पर निकले, अपने आप को बचाए रखे, घरों में महसूर रखे।
और अब एक दिलचस्प खबर, जहां इंदौर में एक बच्ची की सालगिरह पुलिस एहलकारों ने जाकर मनाई। उस बच्ची ने पुलिस सब इंस्पेक्टर को फोन करके कहा था कि वो लॉकडाउन की वजह से अकेले सालगिरह मनाने को मजबूर है।
हमेशा मैं अपना बर्थडे मेरे घर परिवार के साथ बनाती हूँ। तो मैंने एक बार राव थाने पुलिस को फ़ोन किया और वो मेरे एक बार बुलाने पे यहाँ आए और मेरा जन्मदिन उन्होंने बहुत यादगार बनाया। इसलिए मैं उनको थैंक्स कहना चाहती हूँ।
मुझे बहुत अच्छा लगा कि राव थाने की टीम जो मेरे यहाँ आई और मेरी बच्ची का बर्थडे मनाया, जो फ्लैग मार्च करते हुए पूरी टीम मेरे घर पहुंची और मुझे बहुत अच्छा लगा कि इन लोगों ने मेरी बच्ची का बर्थडे सेलिब्रेट किया और मेरे यहाँ पर आए। मैं इनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
स्नेहा नामक लड़की जो राव में रहती है, उसने हमारे थाने की उप निरीक्षक महिला है पारेश्वर मैडम, उनको कॉल किया और कहा कि मैडम मैं बहुत अकेला फील कर रही हूँ, मेरा आज जन्मदिन है। तो ये बात मैडम ने मुझे बताई, चलते हैं अपन, बच्ची का उत्साहवर्धन बढ़ाते हैं। तो हम वहाँ सोशल डिस्टेंस बनाते हुए पहुँचे, टीम पहुँची हमारी और टीम ने बच्ची को उत्साहित करते हुए बर्थडे सेलिब्रेट किया।
नाज़रीन, इसी के साथ खबरों के बुलेटिन यही मुकम्मल होता है। इजाज़त दीजिए, आदाब।